नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CHSL 2019 के Tier-1 के 26 October 2nd Shift के मैथ्स के क्वेश्चंस के। इससे पहले हम ऑलरेडी 34 शिफ्ट के कर चुके हैं, आपको पता होगा टोटल 36 शिफ्ट में पेपर हुए थे। अगर आपने किसी शिफ्ट का मिस कर दिया तो पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, जो कि लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दी गई है, और वैसे भी सर्च कर सकते हैं Competition Preparation, उधर भी मिल जाना है, ठीक है। सेम चैनल, अपने चैनल का जो है इधर नाम है वही टेलीग्राम पे भी नाम है। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप C S S C C H S L 2019 solve paper playlist आपकी है, वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं, शिफ्ट वाइज आपको सारे मिल जाएंगे। और टॉपिक वाइज हमने स्टार्ट किया है, नंबर सिस्टम हमने ख़त्म कर लिया है, और बाकी सारे चैप्टर्स भी टॉपिक वाइज आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप लोग बिल्कुल टेंशन ना लें। और इंस्टाग्राम पे जो लोग अभी मुझसे नहीं जुड़े हैं वो लोग जाके फॉलो कर सकते हैं। आपको फॉलो करने के लिए बस यहाँ पे जो, अ, सबसे यहाँ पे कॉर्नर पे देखिए, यहाँ पे लिंक दिख रही होगी, आप जाके ये सर्च कर लीजिएगा, या डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट लिंक डाल दे रहा हूँ, यहाँ पे आईडी दिख रही होगी और लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, आप जाके वहाँ पे अगर कोई पर्सनल डाउट है वहाँ पूछ सकते हैं, या कोई पर्सनल इन्फो है जो आपको जानना ही है, जानना है, यहाँ पे कमेंट नहीं कर सकते तो उधर पूछ सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी <laughs> किसी चीज़ से रिलेटेड इशू है तो उधर पूछ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, पहले क्वेश्चन पे आते हैं मैथ्स के। अगर वीडियो पसंद आएगी तो लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, चैनल पर नए होना सब्सक्राइब कर लेना, ये हर वीडियो में बोलता हूँ, आप लोग करते नहीं हो। पहला प्रश्न कह रहा है कि the perimeter of a rectangular field is 32 metres and its sides are in the ratio of five is to three. तो आपको पूछा गया साइड कितनी होंगी। एक रेक्टेंगुलर फील्ड है जिसकी साइड्स का रेशियो यानी लेंथ अगर 5 है तो विड्थ 3 है, तो पेरीमीटर क्या होता है, 2 times of length plus width, यानी 5 प्लस 3 8, 8 का दूना 16, यानी ये पेरीमीटर होना चाहिए। लेकिन 16 एक्चुअल में 32 के बराबर है, यानी 16 बराबर 32 दिया गया, यानी एक यूनिट बराबर 2। अब एक यूनिट 2 हो गया तो आपसे लंबाई यानी 5, 5 दूना 10 और 3 दूना 6, यानी लंबाई चौड़ाई कितनी आ गई 10 6। कहा गया कि sine two x minus forty five is equal to cos x, और जहाँ पे एक्स और two x minus forty five जो है दोनों एक्यूट एंगल है यानी न्यून कोण है, तो आपसे कॉट एक्स की वैल्यू पूछेगी। आपको पता होगा साइन ए बराबर कॉस बी कब होता है, जब ए प्लस बी बराबर 90 अंश, यानी कि two x minus forty five plus x is equal to ninety degree, यानी three x is equal to one thirty five, यानी एक्स बराबर कितना हो गया 45 डिग्री। अगर एक्स 45 हो तो कॉट एक्स की वैल्यू 1 हो जाती है। कहा गया जो दिया गया बार ग्राफ है यानी the given bar graph represents the number of students who appeared in the board examination in session 2017-18 and 2018-19। Study the graph and answer the question. यानी कि आपको जो दिया गया है ग्राफ ये 2017-18 और 18-19 में जो आपके बोर्ड परीक्षा में अपीयर होते हैं वो नंबर ऑफ कैंडिडेट्स दिया गया है। 17-18 कौन सा है, ब्लू वाला, और 18-19 कौन सा है, ऑरेंज वाला। चार अलग अलग स्ट्रीम है, science, commerce, humanities and vocational, ठीक है। तो आपसे पूछा क्या गया, the difference between the average number of students of science and humanities in 2017-18, 2017 और 18 में साइंस और ह्यूमैनिटीज़ यानी कि ब्लू ब्लू वाला इसका अंतर निकालना है किससे, कॉमर्स और वोकेशनल, कॉमर्स और वोकेशनल 2018-19। तो अगर आप साइंस और ह्यूमैनिटीज़ का देखें तो 25 और 53 आ रहा है, 25 और 53 कितना हो गया, 5 और ये 78 हो गया, ठीक है। और अगर हम बात करें इसका एवरेज कितना हो जाएगा, अठहत्तर बटे दो यानी उनतालीस। और अगर हम बात करें कॉमर्स और वोकेशनल के लिए, इसमें अठारह उन्नीस का तो अड़तालीस और अड़तीस छियासी हो जाएगा, छियासी का एवरेज यानी छियासी दो सालों में तो छियासी बटे दो एवरेज हो जाएगा यानी तैंतालीस। और इन्हीं दोनों का अंतर पूछा गया था तो कितना हो जाएगा, तैंतालीस माइनस उनतालीस यानी चार। और चूंकि सारा डाटा आपको जो दिया गया वो हज़ार में दिया गया तो ये आपका हो जाएगा, अच्छा नहीं चार, सॉरी हज़ार में नहीं दिया गया तो आपका आंसर हो जाएगा चार। मुझे पिछले शिफ्ट का याद आ रहा है जो कि अभी रिकॉर्ड करा है, ठीक है। तो आपने कहा कि अठहत्तर दो सालों में, मतलब अठहत्तर दो में साइंस और ह्यूमैनिटीज़ में मिलके अठहत्तर तो एवरेज हो गया उनतालीस। ऐसे कॉमर्स एंड वोकेशनल में छियासी तो इसका एवरेज हो जाएगा छियासी बटे दो तैंतालीस, उनतालीस तैंतालीस का डिफरेंस चार। कहा गया अनु ने एक कार परचेज करा और उसे बेच दिया। कहा गया कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशियो अगर दस ग्यारह हो तो प्रॉफिट परसेंटेज, यानी दस का अगर खरीदा तो ग्यारह का बेच दिया, प्रॉफिट कितने का, एक, एक दस का कितना परसेंट है, दस परसेंट, तो आपका आंसर दस परसेंट। कहा गया रवि और मोहन अगर कोई कार्य साथ में करते हैं तो वो तीन दिन में कर लेते हैं, ठीक है। अगर रवि अकेले अगर करता है तो सात दिन में करता है, तो कहा गया मोहन अकेले कितने दिन में करेगा, आपको पता है दोनों मिलके तीन दिन, राम रवि अकेले सात दिन, तो मोहन कितने में करेगा, सात गुणे तीन इक्कीस बटे सात माइनस तीन चार, इक्कीस में चार से डिवाइड करेंगे तो पाँच सही एक बटे चार दिन आ जाएगा, ठीक है। कहा गया कि the income of Renu is ten percent less than income of Sudha, यानी कि अगर रेनू की बात करें और सुधा की, तो अगर सुधा की इनकम सौ है तो इससे दस परसेंट कम रेनू की है, यानी ये रेनू की नब्बे है। अब कहा गया income of Sudha is ten percent more than तीन हज़ार, यानी कि जो सुधा की इनकम है वो दस परसेंट ज़्यादा है तीन हज़ार से, यानी कि सौ बराबर आपको दिया गया दस परसेंट, यानी तीन सौ ज़्यादा है तीन हज़ार से, यानी कि सुधा की इनकम दी गई है तैंतीस सौ, यानी सौ बराबर तैंतीस सौ, यानी एक बराबर तैंतीस। तो आपसे कहा गया रेनू की इनकम कितनी होगी, अगर एक बराबर तैंतीस है तो नब्बे बराबर कितना हो जाएगा, नब्बे गुणे तैंतीस, यानी एक जीरो लगाओ, नौ तिया सत्ताईस, नौ तिया सत्ताईस दो उनतीस। कहा गया ए बराबर दिया गया, बी बराबर दिया गया, तो आपसे ए प्लस बी बटे ए माइनस बी पूछा गया। अब आप देखो ए प्लस बी अगर करोगे तो आपका कितना हो जाएगा, देखो यहाँ पे ऐसा भी कर सकते हो, ये छोड़ो, x बराबर कुछ ऐसी वैल्यू रख लो, x बराबर आप ले लो दो ले लो, x बराबर दो ले लो, ठीक है। X बराबर दो ले लोगे तो यहाँ से a बराबर कितना मिल जाएगा मेरे भाई, a बराबर मिल जाएगा आपका एक प्लस दो, ओ, एक प्लस चार पाँच बटे माइनस तीन, यानी माइनस पाँच बटे तीन ए की वैल्यू हो जाएगी। और बी की वैल्यू अगर आप निकालने जाओगे तो ये कितनी हो जाएगी, इसी को पलट देंगे, यानी ये हो जाएगी माइनस थ्री बाई फाइव। अब देखो अगर आपको निकालना है ए प्लस बी, तो ए प्लस बी करोगे तो माइनस पाँच बटे तीन माइनस तीन बटे पाँच और बटे ए माइनस बी करोगे तो ये हो जाएगा तीन बटे पाँच माइनस पाँच बटे तीन, यानी अंश हर दोनों बराबर करोगे, दोनों में हर को बराबर करोगे तो यहाँ पे पच्चीस नौ चौंतीस बटे पंद्रह आ जाएगा माइनस का, और नीचे क्या आएगा नौ माइनस पच्चीस यानी माइनस सोलह बटे पंद्रह, कट गया, यानी आपका हो गया सत्रह बटे आठ। अब ऑप्शन में x बराबर दो रख के देख लो, x बराबर दो रखोगे तो यहाँ पे मिलेगा दो प्लस एक बटे आठ, जो कि कितना हो जाएगा आठ दूनी सोलह एक सत्रह बटे आठ। तो आपका आंसर कौन सा सही हो गया, x plus one upon four x. कहा गया कि आठ हज़ार रुपये पे कितने प्रतिशत की पर, पर वार्षिक ब्याज की दर से पाँच परसेंट, दो साल का जो कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट है उसका रेशियो अंतर क्या होगा। आपको पता होगा दो सालों के लिए कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट का अंतर होता है principal into rate by hundred का होल स्क्वायर, जो कि हो जाएगा आठ हज़ार गुणे पाँच बटे सौ यानी एक बटे बीस का होल स्क्वायर यानी एक बटे चार सौ, यानी आपका आंसर बीस। कहा गया कि जो पाई चार्ट है नीचे दिख रहा है वो परसेंटेज वाइज डिस्ट्रीब्यूशन दिखाता है एक मतलब स्कूल मतलब पांच अलग अलग स्कूलों का P Q R S T का, ठीक है, और टोटल स्टूडेंट्स की संख्या जो है पांचों स्कूल में मिला के वो चौरासी सौ है। तो कहा कि find the average number of students in R and S together. R और एस का अगर हम एवरेज निकालें तो चौदह बाईस छत्तीस, छत्तीस को दो से भाग करेंगे यानी अठारह प्रतिशत हो जाएगा। अठारह प्रतिशत किसका, टोटल का, तो अठारह प्रतिशत ऑफ चौरासी सौ कितना हो जाएगा अट्ठारह गुणे चौरासी, यानी कि हो जाएगा अट्ठारह चौको बहत्तर, अट्ठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस, सात एक सौ इक्यावन, पंद्रह सौ बारह आपका आंसर हो जाएगा। कहा गया कि एक पुस्तक है जिसका मार्केट प्राइस पाँच सौ चालीस है, दस परसेंट का डिस्काउंट दिया जाता है तो सेलिंग प्राइस दस परसेंट पाँच सौ चालीस का कितना हो जाएगा चौवन, यानी पाँच सौ चालीस में चौवन घटा दो, पाँच सौ चालीस में से चौवन घटाओगे तो कितना आ जाएगा, अरे चालीस तो इधर निकल गया यानी पाँच सौ बचा, और फिर पाँच सौ में से कितना चौदह घटा दोगे यानी कि चार सौ छियासी हो जाएगा। तो सेलिंग प्राइस कितना हो गया चार सौ छियासी। या आप ऐसे कर सकते थे कि पाँच सौ चालीस पे दस परसेंट डिस्काउंट यानी पाँच सौ चालीस के नब्बे परसेंट पे बेचा गया, पाँच सौ चालीस का नब्बे नब्बे परसेंट कितना हो जाएगा चौवन गुणे नौ, नौ गुणे पचास, चार सौ पचास, नौ चौको छत्तीस, चार सौ पचास और छत्तीस चार सौ छियासी। कहा गया कि एक सर्कल है जिसका सेंटर ओ है, एक सर्कल है जिसका सेंटर ओ है। कहा गया ए बी एक जीवा है और सी एक बिंदु ए बी पे इस प्रकार है, ए बी एक जीवा है और सी इस पे एक बिंदु इस प्रकार से है कि ओ सी परपेंडिकुलर है ए बी पे, ओ सी परपेंडिकुलर है ए बी पे। अब कहा गया रेडियस दस है यानी ये दिया गया दस, ओ सी बराबर छः दिया गया, ओ सी बराबर छः, तो आपसे कॉर्ड की लंबाई पूछेगी। आपको पता है अगर ये परपेंडिकुलर है तो इसको बाइसेक्ट करेगा, अगर ये दस है ये छः है तो ये आठ हो जाएगा, आठ ये आठ है, पूरी लंबाई आठ आठ सोलह। कहा गया sec theta plus tan theta upon sec theta minus tan theta. अब क्या काम कर सकते हो आप, <laughs> रेशनलाइजेशन कर दो यानी sec theta plus tan theta से ऊपर नीचे गुणा कर दो, तो ये हो जाएगा sec theta plus tan theta का होल स्क्वायर, और नीचे क्या बचेगा sec theta plus tan theta into sec theta minus tan theta यानी sec square theta minus tan square theta जिसकी वैल्यू वन, तो आपका आंसर आ गया।
कहा गया अभी ने एक जर्नी नौ घंटे से कार में पूरी करी। कहा गया he travels the first half of the journey at 40 kilometre per hour and second half of the journey at 50 kilometre per hour, तो टोटल डिस्टेंस कितनी होगी। हम मान लेते हैं टू एक्स टोटल डिस्टेंस थी, तो एक्स को वो चालीस से गया, आधी डिस्टेंस को चालीस से गया, और आधी डिस्टेंस जो बची थी उसको किस स्पीड से गया, पचास से गया, तो टोटल नौ घंटे लगे। अच्छा, जिनको लग रहा है स्पीड तेज़ है तो मेरे भाई पहली शिफ्ट से देखना शुरू करेंगे, आप मेरे स्पीड के साथ एडजस्ट हो जाएंगे। और अगर आपको किसी टॉपिक पर्सनल मतलब पर्टिकुलर टॉपिक में दिक्कत आती है तो आपको टॉपिक वाइज सोल्यूशन में वो भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा, एकदम बेसिक से हम टॉपिक वाइज करेंगे। और फिर भी अगर दिक्कत आती है तो आप टेलीग्राम पे भेज दीजिएगा, वहाँ पे कोई ना कोई भाई सॉल्व कर देगा। और अगर फिर भी दिक्कत आती है तो इंस्टाग्राम तो है ही, इंस्टाग्राम पे मैसेज कर दीजिएगा। अब देखो यहाँ पे एलसीएम लोगे तो ये आपका हो जाएगा दो सौ, यहाँ पे पाँच से गुणा यहाँ पे चार से, यानी कि पाँच एक्स प्लस चार एक्स नौ सौ, नौ एक्स बटे दो सौ बराबर नौ हो गया, यानी एक्स बराबर दो सौ हो गया। तो टोटल डिस्टेंस कवर्ड हमने माना कितना था, टू एक्स, एक्स बराबर दो सौ, टू एक्स बराबर चार सौ। देखो कहा गया एक संख्या दी गई, कितनी दी गई, सिक्स टू, मैं लिखे दे रहा हूँ six two seven eight three X Y, और ये कहा गया डिविजिबल है आठ और पाँच से। तो आपसे कहा गया smallest possible value of X और वाई। देखो अगर कोई संख्या पाँच से डिविजिबल है तो उसका यूनिट डिजिट या तो जीरो होगा या तो पाँच होगा, तो जीरो पाँच यानी कि दो वाला ऑप्शन खत्म हो गया। और हमें स्मॉलेस्ट वैल्यू निकालनी है तो ये जीरो हो जाएगा। स्मॉलेस्ट वैल्यू जीरो की जीरो और पाँच पॉसिबल है अगर पाँच से डिविजिबल है तो स्मॉलेस्ट वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो। अच्छा, ये संख्या आठ से भी तो डिविजिबल है। अब अगर इसको आठ से डिविजिबल होना है तो आप कहेंगे कि आठ से डिविजिबिलिटी का रूल है कि लास्ट थ्री डिजिट जो संख्या का हो वो कटना चाहिए किससे, आठ से कटना चाहिए। और आठ से कटने के लिए यूनिट डिजिट कितना होना चाहिए, या तो जीरो हो या तो सम हो, यानी पाँच तो हो नहीं सकता, यानी कि ये भी खत्म हो गया। अब आपकी वाई की वैल्यू हो गई जीरो, यानी थ्री एक्स जीरो, ये एक ऐसी संख्या जो किससे कट रही है, आठ से। तो आप कहेंगे आठ चौको बत्तीस और आठ चौको बत्तीस, यानी कि ये आपका x की वैल्यू हम यहाँ पे दो रख सकते हैं और x की वैल्यू क्या रख सकते हैं, छः रख सकते हैं, ठीक है। तो x की वैल्यू न्यूनतम आपको x और y की वैल्यू लेनी है तो x की वैल्यू न्यूनतम कितनी हो जाएगी, दो, यानी x की तो दो वैल्यूज पॉसिबल हैं अगर इसको आठ और पाँच से डिविजिबल होना है, और y की केवल एक वैल्यू। तो x की न्यूनतम वैल्यू हमसे कही गई थी तो दो हमने ले लिया। और आठ से डिविजिबिलिटी का रूल क्या होता है, यानी कि अगर आठ से कोई संख्या कट रही है तो उसकी लास्ट थ्री डिजिट यानी कि सैकड़े की टेंस की हंड्रेड डिजिट, टेंस डिजिट और वंस डिजिट से जो बनने वाली संख्या होगी, यानी सैकड़े दहाई और इकाई से बनने वाली संख्या, वो आठ से कटनी चाहिए। सिंप्लीफिकेशन का प्रश्न है तो भाई तुम्हारा सांस बिना लिए करेगा। तो देखो अगर सिंप्लीफिकेशन का प्रश्न है, सबसे पहले ब्रैकेट को सॉल्व करो तो सत्रह माइनस बारह पाँच हो गया, आठ में से चार घटेगा चार हो जाएगा, चार पाँच नौ, यानी इतने की वैल्यू नौ हो गई, प्लस चार में दो से भाग होगा दो बचेगा, दो माइनस ये कितना होगा चार, दो माइनस चार माइनस दो प्लस तीन यानी कि प्लस एक, नौ एक दस हो गया आंसर।
कहा गया ए बी सी जो है वो आइसोसेलेस ट्रायंगल है सच दैट कि ए बी बराबर ए सी है। जो भुजा देखो ए यहाँ पे भी आ रहा है, ए यहाँ पे, तो इसको ऊपर ले लो, ए हो गया ए, ए हो गया बी, ए हो गया सी। अब आपको दिया गया ए बी बराबर ए सी, यानी ये कोण बराबर ये कोण, मतलब ये भुजा बराबर ये भुजा। आपको ये दिया गया पैंसठ अंश, तो ये भी पैंसठ अंश हो जाएगा, ठीक है। अब अगर ये पैंसठ ये पैंसठ तो ये कितना हो जाएगा, पैंसठ पैंसठ एक सौ तीस, यानी ये हो जाएगा पचास अंश। तो आपसे पूछा गया बी सी ए की वैल्यू, बी सी ए पैंसठ हो गया और बी ए सी की वैल्यू पचास, यही पूछी गई थी। ये देखो एच दिया गया क्यूब का सात है, वॉल्यूम कितना होता है, सात का क्यूब तीन सौ तैंतालीस, क्योंकि जो वॉल्यूम होता है क्यूब का वो कितना होता है, साइड का क्यूब, यानी सात का क्यूब तीन सौ तैंतालीस। कहा गया कि एवरेज ऑफ सोनू, मतलब average of ages of Sonu, Hari and Govind is thirty years, और उनकी एजेस का रेशियो है चार पाँच छः। तो आपसे कहा गया डिफरेंस बिटवीन सोनू और गोविंद की एज के बीच में। अब देखो अगर उनके आय का मतलब आयु का अनुपात चार पाँच छः है तो तीनों की आयु का योग चार पाँच नौ छः पंद्रह और पंद्रह यूनिट, अगर एवरेज इनका तीस है तो योग कितना हो जाएगा, तीन गुणे तीस यानी नब्बे, यानी जो हमारा पंद्रह आ रहा है वो वास्तव में नब्बे के बराबर है, यानी हमारे एक यूनिट बराबर छः के हो गए। अब आपको निकालना क्या है, सोनू और गोविंद की आयु में अंतर, यानी कि चार और छः के बीच अंतर दो हो जाएगा, और आपको पता है एक बराबर छः है तो दो बराबर दो गुणे छः यानी बारह हो जाएगा। कहा गया कि x cube plus two x square minus x minus b exactly divisible है एक्स स्क्वायर माइनस वन से, तो ए और बी की वैल्यू बतानी। अब देखो अगर कोई संख्या एक्स स्क्वायर माइनस वन से डिविजिबल है तो वो एक्स माइनस वन से भी डिविजिबल होगी और एक्स प्लस वन से भी डिविजिबल होगी, और अगर कोई संख्या एक्स माइनस वन से डिविजिबल है तो हम कहेंगे एक्स माइनस वन बराबर जीरो, यानी एक्स बराबर एक रखने पे वो संतुष्ट करेगी। संतुष्ट करने का मतलब उसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी। और अगर कोई संख्या एक्स प्लस वन से डिविजिबल है तो हम कहेंगे एक्स प्लस वन बराबर जीरो, यानी एक्स बराबर माइनस वन रखने पे भी संतुष्ट करेगी, यानी तब भी उसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी। यानी एक्स की दो वैल्यूज रखनी है, एक एक, एक माइनस एक। तो एक रखोगे तो ये हो जाएगा एक प्लस दो minus a minus b is equal to zero, यानी आपका ए प्लस बी बराबर तीन हो गया, ठीक है। अब ए प्लस बी बराबर तीन कहाँ पे ऑप्शन में आ रहा है, अब इसके आगे सॉल्व ही ना करो, तो यहाँ पे एक हो जाएगा, यहाँ पे माइनस एक हो जाएगा, यहाँ पे चार हो जाएगा, एक ही ऑप्शन है जिसमें तीन आ रहा है, तो ऐसे भी कर सकते हैं। अदरवाइज माइनस वन भी पुट कर दो तो हो जाएगा minus one plus two plus a minus b is equal to zero, यानी आपका ए माइनस बी बराबर माइनस एक हो जाएगा। अब दोनों को जोड़ दोगे तो आपका two a is equal to two आ जाएगा, यानी ए बराबर एक, और ए बराबर एक हो गया तो बी बराबर कितना हो गया, माइनस टू, हाँ ए बी बराबर दो हो जाएगा, बी बराबर दो हो जाएगा। वही वाला क्वेश्चन है कि साइंस, कॉमर्स, ह्यूमैनिटीज़ और वोकेशनल में दो हज़ार सत्रह अठारह और अठारह उन्नीस सेशन में एडमिशन लेने वाले छात्रों की संख्या दिखाई गई। अब आपसे कहा गया what is the ratio of total number of students appeared in examination two thousand seventeen eighteen to two thousand eighteen nineteen, यानी सत्रह अठारह में जो एडमिशन ले रहे हैं, यानी कि ये ब्लू वाला और ऑरेंज वाले का अनुपात निकालना है। तो ब्लू वाला जोड़ोगे तो पच्चीस चालीस पैंसठ और पचास एक सौ पंद्रह और तीन एक सौ अट्ठारह और दो एक सौ बीस एक सौ पचास हो गया दो हज़ार सत्रह अठारह में, और दो हज़ार अठारह उन्नीस में तीस और अड़तालीस अठहत्तर और चार बयासी और साठ एक सौ बयालीस और आठ एक सौ पचास एक सौ अस्सी। इसी का अनुपात पूछा गया था, तीस से कटेगा पाँच, तीस से कटेगा छः, यही अनुपात पूछा गया था।
कहा गया कि एक इक्विलेटरल ट्रायंगल ए बी सी है जिसमें मीडियन जो है वो सब एक दूसरे को जी पे इंटरसेक्ट करती हैं। आपको पता है कि किसी भी ट्रायंगल के लिए इक्विलेटरल हो ना हो, अगर मीडियंस जिस पॉइंट पे सारी इंटरसेक्ट करती है उसको सेंट्रॉयड बोलते हैं। यानी कि इसकी मीडियन से हम ड्रा कर देते हैं, क्योंकि क्वेश्चन में दिया गया तो हम मनमानी नहीं करेंगे। ये हमारा ये हो गया ए डी, बी ई और सी एफ, ये तीन मीडियंस हैं जो जी पे काटती हैं। अब आपसे कहा गया एक आ, किसकी एरिया दी गई है, quadrilateral B D G F की एरिया दी गई, यानी ये एरिया दी गई आपको दी गई बारह रूट तीन, तो आपको ए बी सी की साइड की लंबाई बताएं। आपको पता है कि जो ये केंद्रक होता है वो त्रिभुज को छः बराबर भागों में बांटता है, यानी एक अगर इसकी एरिया तो एक इसकी भी होगी, एक इसकी भी होगी, एक इसकी भी होगी, एक इसकी भी होगी, एक इसकी भी होगी। इक्विलेटरल ट्रायंगल के लिए बात हो रही है, ठीक है, यानी कि सबकी एरिया एक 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 हो गई। अब आपको बी एफ जी डी की एरिया दी गई है बारह रूट तीन। बी एफ जी डी की एरिया कितनी है, एक प्लस एक, यानी दो यूनिट बराबर बारह रूट तीन है, यानी कि एक यूनिट बराबर हो गई छः रूट तीन। अगर एक यूनिट बराबर छः रूट तीन है तो पूरे ट्रायंगल की एरिया कितनी है, छः, यानी छः बराबर हो जाएगा छत्तीस रूट तीन, यानी पूरे ट्रायंगल ए बी सी की एरिया हो गई छत्तीस रूट तीन। और अगर किसी इक्विलेटरल ट्रायंगल के लिए साइड ए हो तो उसकी एरिया कितनी होती है, root three by four into A square, ये बराबर दिया गया छत्तीस रूट तीन, रूट तीन रूट तीन कट गया, यानी ए स्क्वायर बराबर एक सौ चौवालीस, यानी ए बराबर बारह। यही निकालना था, साइड निकालना था आपको। ये प्रश्न पढ़ो, क्योंकि what percentage is the total number of students who appeared in 2017-18 is less than total number of students who appeared in 2018-19। तो आपको पता है अभी थोड़ी देर पहले आप निकाल निकाला था कि 2018-19 में और 2017-18 में एडमिशन लेने वाले छात्रों की कुल संख्या, तो 17-18 में आपको दिख रहा होगा कि डेढ़ सौ है और 18-19 में 180 है। तो आपसे कहा गया कि जो 17-18 में एडमिशन लेते हैं वो 18-19 की तुलना में कितने प्रतिशत कम है। आपको पता है कितने कम है, एक सौ अस्सी माइनस एक सौ पचास यानी तीस कम है। तो प्रतिशत में कितना हो जाएगा, तीस बटे एक सौ अस्सी, तीस बटे एक सौ अस्सी कितना होता है, एक बटे छः, और एक बटे छः भिन्न में कितने के बराबर होता है, सौ प्रतिशत में सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत के, यानी आपका आंसर हो जाएगा सोलह दशमलव समथिंग परसेंट, सोलह दशमलव सात परसेंट। भाई ने कहा ये क्वेश्चन, तो मैंने कहा चलो देख लेते हैं। कहा गया sine twenty three cos sixty seven tan forty five, tan forty five खत्म, ऐसे cos twenty three sine sixty seven cos पैंतालीस, कॉस पैंतालीस दिया गया अपॉन टू साइन पैंतालीस कॉस पैंतालीस की वैल्यू पूछी, ठीक है। आप सबसे पहले देखो two sine A into cos A क्या होता है, साइन टू ए, यानी साइन टू इंटू पैंतालीस साइन नब्बे, इसकी वैल्यू हर की वैल्यू तो एक हो गई, हर खत्म हो गया। अब आपका आंसर में क्या बचा हुआ है, sine twenty three into cos sixty seven plus cos twenty three into sine sixty seven यहाँ पे कॉट पैंतालीस कर लीजिएगा, प्रश्न में थोड़ी गड़बड़ी है, कॉट पैंतालीस की वैल्यू वन हो जाएगी, यानी ये भी खत्म हो जाएगा, ठीक है। आप दिख रहा होगा sine A cos B cos A sine B, जो कि होता है कितना, साइन ए प्लस बी, यानी sine twenty three plus sixty seven, यानी हो जाएगा साइन नाइन्टी, और साइन नाइन्टी की वैल्यू कितनी होती है, वन। तो प्रश्न में आपको बस इतना सही करना है कि यहाँ पे कॉस ना होकर कॉट आना चाहिए, ठीक है। अच्छा, जो हमने पिछले क्वेश्चन में फार्मूला पढ़ा वो मैं लिख दे रहा हूँ एक बार, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाए। साइन ए प्लस बी को अगर हम एक्सपेंड करते हैं तो ये आता कितना है, sine A cos B plus cos B या कॉस ए साइन बी, ये होता है फार्मूला, ठीक है। अगर यहाँ माइनस आएगा तो यहाँ माइनस आ जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा, कहा गया in a circle with centre O, एक सर्किल है इसका सेंटर ओ पे है, ठीक है। कहा गया ये tangent A P is drawn from a external point A, यानी कि ए है कोई बिंदु जिससे पी पे ड्रा की गई है एक टेंजेंट। ओ ए बराबर आपको दिया गया है कितना है, तेरह, ओ ए बराबर तेरह है, ओ पी बराबर पाँच है, ओ पी बराबर पाँच है। आपको पता है ये परपेंडिकुलर होगा, पिछले शिफ्ट में मैंने बताया था, आज फिर बता दे रहा हूँ कि अगर किसी सेंटर से किसी टेंजेंट के पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट को मिलाया जाता है तो वो जो रेडियस होती है वो टेंजेंट पे परपेंडिकुलर होती है। अब आपको पता है ये नब्बे है, तेरह है, ये पाँच है, तो ये हो जाएगा बारह, क्योंकि पाँच बारह तेरह ट्रिपलेट बनाते हैं। आपको ए पी की लंबाई निकालनी थी जो कि निकल के कितनी आ गई, बारह। आपको दिया गया x plus one by x पाँच है, तो x square plus one upon x square कितना हो जाएगा, सीधे सीधे शब्दों में a x plus one by x अगर के होता है तो x square plus one upon x square क्या होता है, के स्क्वायर माइनस टू, यानी पच्चीस माइनस दो तेईस। तो ये थे पच्चीस क्वेश्चन जो आपके छब्बीस अक्टूबर के nd Shift में पूछे गए। I hope ये ईजीएस्ट शिफ्ट में से एक थी, ठीक है। तो इसमें नॉर्मलाइजेशन में ज़्यादा बढ़ने नहीं है, बाकी आप लोग रिजल्ट का वेट करिए। I hope आपको सारे क्वेश्चन समझ में भी आए होंगे। अगर आपको कोई डाउट आता है, कुछ भी दिक्कत है, तो आप टेलीग्राम पे ज़रूर जुड़ें, टेलीग्राम पे अपने डाउट सेंड करें, और इंस्टाग्राम तो आपके लिए है ही, वहाँ पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, और चैनल पे नए होना सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल पे यूज़फुल कंटेंट ही मिलता है। बाय बाय, टेक केयर, मेहनत करते रहो, सफलता ज़रूर मिलेगी।